तो यार Ant-Man और Atom Smasher में से कौन जीतेगा अगर वो बड़े होकर लड़ते हैं तो चलिए बताता हूँ लेकिन आपने भाई के चैनल को जबू सब्सक्राइब कर देना तो यार ये फाइट एक बड़ी ही इंट्रस्टिंग है Atom Smasher जहां Black Adam को उतनी देड़ अपने फिस्ट के नीचे दबा दिया था और हुरूत के स्टैची को भी उठा लिया था वहीं अपना स्कॉर्ट बस एक पर्च में पूरी चित्तोरी लेवियतन को टेक डाउन कर दिया था यानि Ant Man बनने के बाद अपना स्कॉर्ट भी बहुत जादा पावरफुल बन जाता है और हमने देखा था कि Atom Smasher Black Adam के एक पंच से नॉक आउट हो गया था और अपना स्कॉर्ट भी Tony और Rody के एक साथ पंच मारने से नॉक आउट हो गया था तो फिर यार ये दोनों लड़ेंगे तो जीतेगा कौन तो यार इसका सीधा सा आंसर है जिसकी हीट सबसे पहले पड़ेगी उसके जादा चांसे है जीतने के क्योंकि हाइट बढ़ने के बाद मोबिलिटी उतनी ही जादा धीमी हो जाएगी साथ ही एटम समेशर इसलिए जीत सकता है क्योंकि सकॉट उतना बड़ा साइस जादा देर तक मेंटेन नहीं कर पाता तो चलो यार यार ये का मैं तुम्हार पर छोड़ता हूँ एटम समेशर कौन है जादा पावरफुल मुझे कमेंट बॉक्स में जरू बताना बाकि वीडियो चलेगे तो वीडियो को लाइक हो चैनल को जब सब्सक्राइब कर देना